एलो एबरिवन देखिए आज की इस पीडियो में हम बात करेंगे बी एस सी सेगिन सेमेक्टर फिजीक्स में जो आपकी थार्ड यूनिट है उसमा गतिक विभव वा उनके शंबंद देखिए अगर आप स्लेवर्स में ये यूनिट देखेंगे तो ये यूनिट जो आपकी से की गई है लेकिन ये एक बहुत बड़ा हो जाता है इसलिए हमने एक सेपरेट यूनिट यहां पर की गई है और इसके कोस्टन जो है वह बहुत ही इंपोर्टेंट है और एक्जाम में पूछ जाते हैं तो चलिए मैं शुरू करता हूं एक सबसे पहला पूचा गया है क्लेस की गुपतुसमायऌ है इस टाइप की ब्रक्ते क्लेस क्लेपरियूम हो या क्लेसुक्ण गुपतुसमाय समेकनी इंप्सेंचे गुपतुसमाय ना C2-C1 is equal to DL upon DT minus L upon T Option number B इसका correct option होगा Question number B इसमें हमको बताना है सही संबंध है तो सही संबंध हमको बताना है इसमें सही संबंध होगा DU बरावर TDS minus PDB ये सही संबंध होगा देखें आपने एक पहा होगा DQ बरावर होता है हमारा DU plus DW यहाँ पर अगर हम DU इधर लेकर आएंगे तो यह होगा DU बरावर DQ minus DW और DQ की वैलियो होती है TDS और DW की वैलियो होती है PDD तो इस प्रिकार की रिलेस्टन सही हम यहाँ पर फाइंट कर सकते हैं तो option number A इसका correct option हो question number 3 है Maxwell का पहला उसमागर्थिक संबंध है Maxwell का पहला उसमागर्थिक संबंध है तो देखे मैं आपको बता दू Maxwell के चार उसमागर्थिक संबंध है और चारो के चारो भी बहुत important है और एक question में जरूर पूछा जाता है जोई सबसे पहले उस मगतिक संबंद के अगर हम बात करें तो वो हमारा होता है डेल T अपॉन डेल V सफिक्स में S is equal to minus डेल P अपॉन डेल S सफिक्स में B तो option number A इसका correct option होगा option question number 4 Maxwell का दूसरा उस मगतिक संबंद है तो Maxwell का दूसरा उस मगतिक संबंद होगा option number B that is del S upon del V सफिक्स में T is equal to del P upon del T सफिक्स में B तो option number B इसका correct option होगा तो इसमें question number 5 है Maxwell का तीसरा उस मगतिक संबंद है तो Maxwell का तीसरा उस मगतिक संबंद होता है del T upon del V 지금은 इसका correct option होगा उसन नमबर शिक्सम को दिया गया है रुद्रोस्म ES तो समतापी प्रत्यास्थ है ET का नुपाथ है तो रुद्रोस्म प्रत्यास्था और समतापी प्रत्यास्था का नुपाथ होता है P upon CV उप्सन नमबर सी इसका correct option होगा ये बहुत important question है question number 7 है others gains के लिए CP-CV का मान है तो others gains के लिए CP-CV का मान होता है TE proportional square B option number B इसका correct option होगा ये option number B यहाँ पर हमारा है ये C नहीं option number B इसका correct option होगा question number 8 हमको दिया गया है gives fallon है तो देगे gives fallon का use हम करते हैं उस मगतिक संबंद को derive करने के लिए तो इस chapter में gives fallon भी important है इस gives fallon होता है G बराबर U plus PB minus TS option number C इसका correct option होगा question number 9 हमको दिया गया है हम holds मुक्त उर्जा फलन है तो हम holds मुक्त उर्जा फलन होता है इसका option number D correct होगा F बराबर U minus TS ये हम holds मुक्त उर्जा फलन है उसका correct option होगा question number 10 है एक गैस का ब्यूत्रमरताब temperature of inversion है temperature of inversion होता है 2A upon R B option number B इसका correct option होगा question number 11 हमको दिया गया है चार उस्मगतिक बिभव हैं तो चार उस्मगतिक बिभव होते हैं उस्मगतिक के संबंध है उनको हम find out करते हैं उनको हम derive करते हैं Maxwell के उस्मगतिक संबंध में डेलस अपॉन डेल पी सफिक्स में टी बरावर होता है तो अगर आप याद कर दे हो आपको याद आ रहा हो तो यह Maxwell का पिर्थम नियम है और इसमें इसको उल्टा कर दिया गया है अगर आप चार उस्मागतिक बीभफ पढ़े हैं जिसमें आंतरी कुर्जा भी एक उस्मागतिक बीभफ था तो अप्षिन नमबर डी इसका करेक्ट उप्षिन होगा सही संबंध है देखिए सही संबंध अभी हमने उपर वही बात किती डी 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 बरावर होता है पी डी बी तो प्षिन नमबर सी इसका करेक्ट उप्षिन होगा कुष्ट नमबर फिफ्टीन मैक्सवेल का चतुर्थ उस्मागतिक संबंध है डैल बी आपॉन डैल टी संब्षिन में P इस एक उप्षिन में T सुआ करेक्ट सुन होगा कम सब्सक्राइब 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 वह गत्यास्ता है पिसले चैप्टर में भी ऑपने डिसक्राइब तो इसमें ओप्षन नमबर D Entropy इसका सही option होगा Clasius Clipron समी करना है तो Clasius Clipron समी करना बहुत important है और यह हमारी होति है DP upon DT is equal to L upon T into B2 minus given ओप्षन नमबर B इसका correct option हो जोगे इसमें कोोशन नमबर 19 सही सम्मद है तो DQ बड़ाबर होता है TDS सब्सक्राइब करें तो इसमें प्रिकार हमने यहां पर तीन चैप्टर यहां पर कवर किये हैं जिनोंने पहले और दूसरे चैप्टर की जो सब्सक्राइब कर सकते हैं जो आने वाली वीडियो उसमें हम दो फॉर्थ चैप्टर है उसके मोस्ट एंसे की बारे में डिश्कस करेंगे तब तक के लिए थैंक यू फॉर वर्चिंग इस वीडियो कर दो